So welcome to ShuklaStudyPoint, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे बी.ए. 1st year के Hindi Sahitya के बारे में। और Hindi Sahitya का होगा पेपर एक आपका, और पेपर एक में आप जानते हैं कि madhyakaalin hindi kavy के बारे में हम चर्चा करते हैं। अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ की मैं बात करूं तो madhyakaalin Hindi Sahitya ही शामिल है, madhyakaalin hindi kavy जिसको आप कहते हैं। और अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ में किसी किसी में आदिकालीन एवं मध्यकालीन हिंदी काव्य शामिल है, किसी में केवल आदिकालीन है। तो आप दोनों से हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी। इस वीडियो को देखने के बाद में आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित हो सकेंगे और यहाँ से आपके परीक्षा में एग्ज़ाम ज़रूर देखने को, मतलब एग्ज़ाम में प्रश्न आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगे भारी संख्या में। ओके, तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर देंगे। यहाँ से सिक्सटी परसेंट आशा रखिए कि सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन यहीं से आपके आने की संभावना एकदम से करेक्ट है, क्योंकि इसमें हमने प्रीवियस ईयर प्रश्नों को भी शामिल किया है। दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार बीस में जो प्रश्न आए हुए हैं उन सभी को कलेक्शन किया, इकट्ठा किया, उसके बाद मैं आपके समक्ष मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूं। और इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे, लगभग सौ प्रश्नों पर आज बात करेंगे। सौ प्रश्नों पे बात तो करेंगे, साथ ही साथ उन प्रश्नों की व्याख्या भी देखते हुए हम चलेंगे। मतलब उन प्रश्नों से और भी प्रश्न क्या बन सकते हैं तो उन भी प्रश्न, उन प्रश्नों को भी मैं बताता हुआ चलूँगा। उससे पहले मैं आपको थोड़ा सिलेबस बता दूं। आपके पाठ्यक्रम में सिलेबस के अंतर्गत आपके कबीरदास, जायसी, सूरदास, तुलसीदास, बिहारी, घनानंद एवं द्रुत पाठ के रूप में रहीम, केशव, भूषण शामिल हैं। हालांकि अधिकतर यून-, अधिक, अ, मतलब अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में अलग-अलग जो है कविताओं, मतलब ऐसे इसमें तो एक ही होते हैं, लगभग एक ही शामिल होते हैं। हो सकता है जो पच्चीस कबीर की पच्चीस साखी और दस पद शामिल होते हैं, हो सकता है कुछ किसी यूनिवर्सिटी में अलग हो और किस में अलग हो। लेकिन अगर आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप की हो रही तो उसमें कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं, यहीं से प्रश्न पूछे जाएंगे। क्योंकि हमने अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ के जो है प्रीवियस ईयर जो है प्रश्नों को देखा, उसके बाद में उन सभी से क-, कुछ इधर से उठाया, कुछ इधर से उठाया, सबको कलेक्शन करके आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। यहाँ से आप मान के चलिए सिक्सटी परसेंट आपके प्रश्न यहीं से पूछे जाएंगे। चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। ध्यान रखिएगा, कुछ हो सकता है जो द्रुत पाठ में मैं बताया हूँ रहीम, केशव, भूषण, ये आपके जो है मुख्य पाठ में संकलित हों, और हो सकता है कुछ जिनको हमने इसे घनानंद हो गए, बिहारी हो गए, ये सब हो सकता है आपके द्रुत पाठ में शामिल हो। द्रुत पाठ का मतलब होता था पहले के, पहले कि उनसे जो है व्याख्या खंड नहीं पूछा जाता था, केवल उनसे लघु उत्तरीय प्रश्न ही पूछे जाते थे। हालांकि अब ऑब्जेक्टिव टाइप का हो रहा तो सबके सब मतलब कि उनकी रचनाओं से प्रश्न पूछा जाता है, उनके जन्म संबंधित जो है प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उनके जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय, इन सभी के बारे में भाषा शैली कैसी थी, इन सबसे रिलेटेड एग्जाम में प्रश्न आए दिनों पूछे जा रहे हैं। तो उन सबसे इकट्ठा किया हमने प्रश्नों को, आपके सामने प्रस्तुत किया है। ये बात कर लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। और ये सेशन लाइव आना था, लेकिन अब एक्चुअली में हुआ कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई, इसके कारण से वीडियो अपलोड कर दी जा रही है। ओके, ध्यान रखेंगे सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न इसके अंतर्गत मैं संकलित करूंगा। सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे मेरे प्यारे दोस्तों, जो कि बहुत ही आपके परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान मतलब करेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे, यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए फिर मिलते हैं जो है चलिए बात कर लेते हैं प्रश्नों के ऊपर। और प्रश्न आपके देखिए आपके सामने प्रस्तुत हैं, सौ महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। इसकी पीडीएफ आपको भी मिल जाएगी, पीडीएफ के लिए आप चिंता बिल्कुल भी मत करेंगे। तो Madhyakalinhindi kavy के अंतर्गत आपके सामने पहला प्रश्न आपके सामने आया मेरे प्यारे दोस्तों। पहले पहले ध्यान रखें, ये पेपर में आप जाएंगे, आपकी अति लघुत्तरीय पेपर हो रहा है तो उसमें आपको चार ऑप्शन दिए होंगे, एक ऑप्शन आपका उन्हीं में से करेक्ट होगा और वही आपको करना होगा। ओके, यह बात ध्यान रखेंगे। चलिए शुरू कर देते हैं भैया। शुरू करने से पहले आपको यह बात एक बात जान लेनी आवश्यक होगी कि लगभग जो है इनमें जो प्रश्न मैं दे रहा हूँ, यह प्रश्न आप लोग क्या करेंगे, कॉपी पेन में इसको नोट डाउन कर लेंगे, क्योंकि यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। बार बार ही बताते हुए मुझे अच्छा भी नहीं लगता और आपको सुनने में भी अच्छा नहीं लगता होगा, लेकिन हाँ यहाँ पर बताना अति आवश्यक था, इसलिए हमने बता दिया। चलिए बात करते हैं प्रश्नों के ऊपर। प्रश्न देखिए पहला तो पेपर में आपको यहाँ पर जो नोट लिखा हुआ होगा इसको इसको जरूर पढ़ना पड़ेगा कि सभी प्रश्न जो होते हैं आपके क्या हैं भैया, सभी प्रश्न आपके क्या हैं, अनिवार्य हैं। प्रत्येक प्रश्न का जो है अंक जो होता है समान होता है, यह बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए बात कर लेते हैं, पहला प्रश्न है आपका कि कठिन काव्य के प्रेत। क्या पहला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, पहला प्रश्न है कि कठिन काव्य के प्रेत। क्या प्रश्न है? पहला प्रश्न है कि कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है? तो भैया कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता है बताइए। बिहारी को, घनानंद को, रहीम को या केशवदास को? किसको कहा जाता है? घनानंद है प्रेम के पीर के कवि। ओके, ध्यान रखेंगे। केशवदास कौन है आपके? यही है केशवदास। रामचंद्रिका को जो है छंदों का अजायब घर कहा जाता है। जब रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? इसीलिए कहा जाता है क्योंकि केशवदास जो थे यह लगातार अपने जो है रामचंद्रिका जो इनकी रचना है, फेमस रचना सबसे ज़्यादा, उसमें बहुत ज़्यादा छंदों का प्रयोग किया, बहुत ज़्यादा जो है कठिन बना दिया है जो है, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। प्रेत समझते हैं, भूत वगैरह की तरह होते हैं प्रेत भी, तो वही प्रेत कहा जाता है इनको। किसका? कठिन काव्य का। किसको? केशवदास को। ऑप्शन इसका सी करेक्ट है, यानी किसके लिए कहा जाता है? रामचंद्रिका के लिए कहा जाता है। यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए आगे थोड़ा बढ़ते हैं और भी मुद्दों को समझते हैं। अगला प्रश्न दूसरा कि मदनाष्टक के रचयिता कौन है? क्या भैया अगला प्रश्न है आपका कि मदनाष्टक के रचयिता कौन है? ऑप्शन ए में रहीम, बी में भूषण, सी में मतिराम, डी में घनानंद। आप लोग अपने मन में सोच लीजिए, तब तक मैं तुरंत फिर से बताता हूँ। तो मदनाष्टक के रचयिता कौन है? कौन है भैया? रहीम है। इनका पूरा नाम क्या है? अब्दुल रहीम खान खाना। कौन है भैया? रहीम है। रहीम का पूरा नाम क्या बताया हमने? अब्दुल रहीम खान खाना। क्या सुना आपने? अब्दुल रहीम खान खाना सुना। जी हाँ, ये बैरम खान के पुत्र थे। किसके पुत्र थे? बैरम खां। बैरम खां कौन थे? ये बैरम खां वही बैरम खां है जो आपने जोधा अकबर मूवी में देखा होगा, जो जब नौ साल का बच्चा अकबर रहता है और उसको राजगद्दी मिल जाती है और उसके बाद में उनकी देख रेख कौन करता है, तो बैरम खां ही करते हैं। इसीलिए उनके बैरम खां के जो पुत्र होते हैं उनको जो है अकबर के नवरत्नों में से एक रखा जाता है। हालांकि रहीम दास जी टैलेंटेड भी थे और उनकी टैलेंटता को देखते हुए अकबर ने उनको रखा था। ये नहीं कि हाँ उनको परिस्थिति जो थी वह प्रदत्त परिस्थिति थी, पिता के द्वारा मिली हुई स्थिति थी, ऐसा नहीं है। उन्होंने अपने बल पर भी कुछ चीज़ों को किया। ध्यान रखेंगे रहीम दास जो हैं ये मदनाष्टक के क्या हैं, रचयिता हैं, यह बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं और भी मुद्दों को हम समझते हुए बढ़ते हैं। ओके, चला जाए। चलिए रहीम दास जी जो थे, इनका पूरा नाम क्या है पूछा था एग्जाम में, तो क्या था भैया? अब्दुल रहीम खान खाना। ध्यान रखें पिता का नाम बैरम खां था। अभी और भी आगे मैं राम जो है राम राम रहीम बोल रहे हैं, रहीम दास से संबंधित चीज़ों को बताऊंगा। ओके, ध्यान रखेंगे। चलें आगे बढ़ते हैं। और भी बिहारी तो गोस्वामी तुलसीदास इन सब घनानंद हो गए, इन सबसे भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो इन सबको भी मैं बताता हुआ चलूँगा। ओके, चलें आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है तीसरा नंबर मेरे प्यारे दोस्त, तीसरा है कि कबीर दास क्या दिखा लिखा गया कि कबीर दास संतों मतलब कबीर दास जी संतों से किसकी आंधी आने की बात कहते हैं। तो एक इनकी पद्य आपने पढ़ा होगा कि संतों आई ज्ञान की आंधी रे, तो किस ऑप्शन में अगर ज्ञान दिया होगा तो वही करेक्ट आंसर होगा। क्या कहा कि संतों आई ज्ञान की आंधी रे, ऑप्शन इसका सी करेक्ट है। संतों आई किसकी आंधी? ज्ञान की आंधी आई। ओके, ज्ञान किसकी आंधी आने की बात करते हैं ये, तो ज्ञान की आंधी आने की बात करते हैं कौन? तो कबीरदास जी। ओके, ध्यान रखेंगे। कबीरदास की मैं बात करूं तो कबीरदास जो थे एक प्रकार से पंचमेल खिचड़ी भाषा का प्रयोग करते थे अपनी रचनाओं में, और इनको भाषा का पूर्ण रूप से ज्ञान नहीं था। और ध्यान रखेंगे इनके संबंधित कबीर परिचयी एक रचना है जिसके रचयिता कौन है? अनंत दास हैं। तो प्रश्न पूछा जाता है कि कबीर परिचयी के रचयिता कौन है, तो अनंत दास हैं। यहाँ प्रश्न भैया आप ध्यान रखेंगे। रामानंद के शिष्य थे, रामानंद के और भी तमाम सारे शिष्य थे, जैसे रैदास हो गए, कबीर तो थे ही, धन्ना हो गए, सेना हो गए, पीपा हैं, भवानंद हैं, अनंतानंद हैं, सुरसुरानंद हैं, नर हरियानंद हैं, पद्मावती और सुरसुरी, ये सारे के सारे रामानंद के शिष्य माने जाते हैं। यह बात आप ध्यान रखेंगे क्योंकि कभी-कभी आपसे प्रश्न पूछेगा। दीर्घ उत्तरीय जो आपके जैसे मान लेते हैं कोई ऐसा स्टूडेंट मेरी वीडियो को देख रहा है जिनका जिनका पेपर क्या होता है, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय में होता है, मतलब लिखित फॉर्म में होता है, तो वह उनमें ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे कि रामानंद के शिष्यों के नाम बताइए, या फिर कबीर परिचय के रचयिता कौन है बताइए पचास शब्दों में, तो ऐसे पूछेगा। तो ठीक, तो ऐसे आप बता सकते हो उसको। कबीर का जन्म कब हुआ था? तो कबीर का जन्म कब हुआ था? तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? काशी में हुआ था। ध्यान रखें कहाँ पे हुआ था? काशी में हुआ था। आपसे अगर पूछता है कि मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु कौन थे, प्रश्न पूछे मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु कौन थे, तो वैसे तो रामानंद थे भैया कबीर के गुरु, लेकिन मुसलमानों के अनुसार अगर बात करें कबीर के गुरु कौन थे, तो मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु जो जो थे उनका नाम है सूफी फकीर शेख तकी। क्या? सूखी मतलब सूफी फकीर शेख तकी। ओके, ध्यान रखेंगे इतनी बात।